Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। अब आपका 16 फरवरी को हिंदी का पेपर है। जी हां, अब आप हिंदी के पेपर कक्षा बारहवीं हिंदी के पेपर को आखिरकार आप कैसे लिखेंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल होता है। इस आने वाले वीडियोस में इसका मैं फुल सोल्यूशन दूंगा, टेंशन मत लीजिएगा। ये जो है ना कॉपी, ये जो पेपर सोल्यूशन है, मैं पूरा पूरा प्रीवियस ईयर पेपर सोल्यूशन करवाने वाला हूँ। सो चैनल को यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर ज़रूर कर दे। जी हाँ, अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को क्या करें, शेयर कर दें, ताकि वो लोग अपने बोर्ड की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर पाएँ। और जो Pdf रहेंगे, model paper Pdf रहेंगे, वो Telegram channel SKM study भेज दिए जाएंगे। Telegram channel SKM study का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाके Telegram channel SKM study को फटाफट क्या क्या करेंगे, ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं। देखिए ये आपका 302 DQ पेपर है 2022 का, और यहाँ पे है 2023 का DS पेपर है, ठीक ना। ये कौन सा है, ये आपका DS पेपर है। तो सबसे आप पहले आपको यहाँ पे दिखेगा टाइम कि तीन घंटे पंद्रह मिनट का टाइम मिलेगा आपको, पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र को हल करने को मिलेगा। फिर यहाँ पे खंड क और खंड ख, दो खंडों में क्या रहेगा, ये अलग अलग रहेगा। देख सकते हैं कि खंड क है और यहाँ पे क्या है, खंड ख। तो हम लोग सबसे पहले खंड क देखेंगे कि आपको कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, खंड क ऊपर डालेंगे, फिर प्रश्नोत्तर संख्या डाल देंगे। अब ये प्रश्नोत्तर संख्या कौन सा है, एक है तो एक लिखेंगे। यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन पूछा है, सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, प्रताप सुंदरदास या बालकृष्ण भट्ट। तो सौ अजान एक सुजान के जो लेखक हैं वो आपके हैं यहाँ पे बालकृष्ण भट्ट हैं। तो यहाँ पे बालकृष्ण भट्ट आपको राइट आंसर दे देना है। उसके बाद राष्ट्र के स्वरूप के लेखक कौन है, तो राष्ट्र के स्वरूप के लेखक यहाँ पे डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय, डॉक्टर हजारी प्रसाद। तो राष्ट्र के स्वरूप के जो लेखक है वासुदेव शरण अग्रवाल है, तो वासुदेव शरण अग्रवाल को मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद सेम टू सेम लिखना है इसी प्रकार। फिर है यहाँ पे ध्रुव यात्रा कहानी के लेखक कौन है, अमरकांत, मुंशी प्रेमचंद, यशपाल, जैनेन्द्र। तो ध्रुव यात्रा कहानी के जो लेखक है वो है जैनेन्द्र कुमार। अब देखिए यहाँ पे क का चौथा आंसर लिखेंगे, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अभी प्रश्नोत्तर संख्या एक का क, प्रश्नोत्तर संख्या दो एक का ख, फिर एक का ग, फिर एक का घ, फिर एक का अंग, या फिर आप प्रश्नोत्तर संख्या एक ऊपर डाल दीजिए, फिर क ख ग घ लिखते हुए चले जाइए, तब भी एग्जामिनर समझ लेगा और आपको पांचों के पांचों नंबर वो दे देगा, ऐसा नहीं कि काट देगा। अगर ऐसे भी लिखेंगे ना तो आपको पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है ना, क्योंकि प्रश्नोत्तर संख्या एक ऊपर है और इसके पांचों आंसर यहाँ पे सॉल्व किया गया है। तो एग्जामिनर यही देखेगा कि आप पहले का पांचों आंसर करेक्ट दिए हैं कि नहीं। अगर दिए रहेंगे तो आपको पांच नंबर देके आगे बढ़ जाएगा। उसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या दो आएगा। अब देखिए प्रश्नोत्तर संख्या दो यहाँ से शुरू है, तो यहाँ पे दिया है दो, यहाँ पे दो लिखा है ना, फिर दो का क्या लिखा है, क ख ग घ अंग। तो दूसरा का क क्या है, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले प्रथम विद्वान है। हिंदी का साहित्य, हिंदी साहित्य का इतिहास लिखने वाले प्रथम विद्वान कौन है? डॉक्टर ग्रियर्सन या गारसा दतासी या डॉक्टर राम कुमार वर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो दूसरा का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सिक्का का सेकंड वाला होगा, क्या होगा, गारसा द तासी। तो इसका आपको राइट आंसर यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे ख वाला है, मालिक मोहम्मद जायसी को किस धारा का कवि माना जाता है? ज्ञान मार्गी व संत काव्यधारा का, राम मार्गी शाखा का, सूफी काव्यधारा का या सगुण का भक्ति धारा का। तो दूसरा का यहाँ पे ख क्या कौन सा है, सूफी काव्य धारा का, ठीक है ना। उसके बाद ग का आंसर दिए, ख घ का, फिर यहाँ पे अंग का हमने यहाँ पे आंसर लिखा है। तो सेम टू सेम आपको ऐसे लिखना है। यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या डाल दीजिएगा, इधर एक हंसिया खींच दीजिएगा, लाइन खींच दी खींच दीजिएगा, क ख ग घ अंगा कर, कर दीजिएगा। क का जो आंसर रहेगा यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिख देना है, इससे आपका टाइम भी बचेगा और आप डायरेक्ट यहाँ पे आंसर भी लिख देंगे, ठीक है ना। और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आराम से ऐसे कर देंगे, लिख देंगे, आराम से एग्जामिनर आपको अच्छा नंबर देगा। ऐसा नहीं कि आपको एग्जामिनर अच्छा नंबर नहीं देगा, पूरा नंबर वो देगा, ठीक है ना। उसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या तीन आता है। अब देखिए यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या तीन, तीन देखेंगे तो यहाँ पे गद्यांश है, और ये गद्यांश कितने नंबर का पूछा गया, तो ये गद्यांश कुल आपका दस नंबर का पूछा गया है। यहाँ पे क्या है, दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जन का प्रवाह अनंत होता है, सहस्त्र वर्षों से भूमि के साथ राष्ट्रीय जन ने तादात्म्य प्राप्त किया है। जब तक सूर्य की रश्मियां प्रातः नित्य काल भुवन को अमृत से भर देती हैं, तब तक राष्ट्रीय जन का जीवन भी क्या है, अमर है। इतिहास के अनेक उतार चढ़ाव पार करने के बाद भी राष्ट्र निवासी जन नई उठती लहरों से आगे बढ़ने के लिए अजर अमर है और जन का सततवाही जीवन के नदी के प्रवाह की तरह है, जिसमें कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण करना है। यहाँ पे इन्होंने कितने प्रश्न पूछे, पांच प्रश्न पूछे। सबसे पहला इन्होंने प्रश्न पूछा कि जन का प्रवाह का आशय निम्नलिखित में से कौन है, तो प्रश्नोत्तर नंबर तीन ही आपके पेपर में आएगा। इसी प्रकार सेम टू सेम आएगा, हो सकेगा तो यही क्वेश्चन पूछ लिया जाए। इसलिए आप जो यहाँ पे गद्यांश बताया गया है इसको पूरा तैयार कर लीजिए। वैसे हम लेकर आएंगे वीडियो, हम लेकर आएंगे वीडियो ये गद्यांश पर, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट गद्यांश रहेंगे चैप्टर वाइज पूरा का पूरा हम गद्यांश करवा देंगे। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा ना। SKM study जब है तो आप केवल केवल अपने आप पढ़ाई फोकस कीजिए, बाकी मैं पूरा पूरा क्या करूँगा, सॉल्व करवा दूंगा, एक एक करके मैं पूरा का पूरा सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है ना। प्रश्नोत्तर संख्या तीन है यहाँ पे क्या है, फिर यहाँ पे इसका पहला आंसर देना है। देखिए जैसे सबसे पहले क्या लिखना है, यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या तीसरा लिख देना है, सेम टू सेम। फिर उसके बाद पहला लिखना है और पहला यहाँ पे लिखना है, उन्होंने पूछा ना कि जन का प्रवाह का आशय क्या, तो लिख देना है जन का प्रवाह का आशय, तो लिख देंगे यहाँ पे जन का प्रवाह का तात्पर्य यह है कि जन का प्रवाह अनंतहीन होता है, जन का प्रवाह अनंतहीन होता है और प्रत्येक राष्ट्र में राष्ट्र में निरंतर अनेक प्रकार के परिवर्तन आते रहती हैं। इसके उपरांत भी राष्ट्र के निवासियों की श्रृंखला निरंतर अबाध अबाध गति से क्या होती रहती है, चलती रहती है। बस यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे पूछा है इन्होंने, राष्ट्रजन किसके समान आगे बढ़ने के लिए अजर अमर है? राष्ट्र निवासी जन किसके समान आगे बढ़ने के लिए क्या है, अजर अमर है। तो यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे दूसरा वाला है, तो यहाँ पे लिखेंगे हमारे राष्ट्र के इतिहास में उत्थान और पतन के अनेक उतार चढ़ाव आते रहे हैं, परंतु नदी की नई उठती लहरों के समान हमारे राष्ट्र के निवासियों को सतत रूप से आगे बढ़ते रहने के लिए अनेक नवीन शक्तियां प्राप्त होती हैं। इनकी सहायता से वे पूरे उत्साह के साथ प्रगति करते रहते हैं, कर रहे हैं और इसी प्रकार सदैव से ही उतना अस्तित्व बना रहा है। उसके बाद इन्होंने पूछा है उत्थान के घाटों का निर्माण कैसे होता है, उत्थान के घाटों का निर्माण कैसे होता है, तो इसका आंसर यहाँ पे तीसरा वाला, नदी का प्रवाह निरंतर प्रवाहित रहने के कारण बीच बीच में डेल्टा छोड़ता है। इसी प्रकार राष्ट्र के जन भी अपने कर्म और श्रम के द्वारा उत्थान के उत्थान के अनेक प्रतीक, अवशेष अथवा पद चिन्ह छोड़ते हुए निरंतर आगे बढ़ते जाएंगे। अर्थात उत्थान के अनेक घाटों का निर्माण कर्म और श्रम के द्वारा होगा। क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे हम लोग चौथा वाला रेखांकित अंश वाला देखेंगे, तो इसको कैसे सॉल्व करना है ये देख लीजिए। इसी प्रकार से आपको सॉल्व करना है, आप लोग यही गलती करें आ, करते हैं। फिर यहाँ पे आ, रेखांकित अंश की व्याख्या इन्होंने लिख दिया है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे पांचवा का आंसर दे दिया है, यहाँ पे देखिए पूछा गया है पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए, तो यहाँ पे लिखा गया है पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम। प्रस्तुत गद्यावरण हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य भाग में संकलित एवं भारतीय संस्कृत के अध्येता डॉक्टर वासुदेव शरणद्वार द्वारा लिखित राष्ट्र का स्वरूप शीर्षक निबंध से क्या है, अवतरित है। उसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या चार है। अब प्रश्नोत्तर संख्या चार यहाँ पे क्या है आपका, वो आपका पद्यांश है। देख सकते हैं पद्यांश आपका कितने नंबर का है, दस नंबर का क्या है आपका पद्यांश है। पद्यांश क्या है यहाँ पे, दिए गए पद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दस नंबर का यहाँ पे आप चाहे ये सॉल्व करिए या फिर ये, दोनों में से कोई एक सॉल्व करेंगे, आराम से आपको दस नंबर मिलने वाला है, ठीक है ना। तो यहाँ पे है श्रद्धा मनु वाला इन्होंने उठाया है, देखिए यहाँ पे है श्रद्धा मनु वाला, ठीक है ना। इन्होंने ये वाला सॉल्व किया है, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख की नवल प्रभात से लेकर कहाँ तक सॉल्व हुआ है यहाँ पे, कभी मत इसको जाओ भूल, यहाँ तक हुआ है। इसमें अब यहाँ पे पांच प्रश्न पूछे गए, प्रस्तुत पद्यांश के पाठ एवं कवि का नाम लिखे, तो इसको कैसे लिखेंगे, तो लिखना क्या है यहाँ पे, बस ऐसे लिख देना है, प्रस्तुत पद्यांश श्री जयशंकर प्रसाद के कामायनी महाकाव्य से हमारी पाठ्य पुस्तक के श्रद्धा सॉरी पुस्तक के पद्य भाग में संकलित श्रद्धा मनु शीर्षक कविता से क्या है, उद्घृत है। सीधा लिख देंगे, क्या लिख देंगे, प्रस्तुत पद्यांश श्री जयशंकर प्रसाद के कामायनी महाकाव्य से हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य भाग में संकलित श्रद्धा मनु शीर्षक कविता से क्या है, उद्घृत है। बस काम खत्म, इतना लिख दीजिए, आराम से आपको नंबर मिल जाएगा और आपको कुछ भी करने की जरूरत है ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। बस आपको इसी प्रकार से लिख देना है। इसी प्रकार से यहाँ पे और आंसर दिए गए हैं। फिर यहाँ पे आपको प्रश्नोत्तर संख्या पाँच डालना है, जीवन परिचय लिख देना है किसका, लेखक का, फिर कवि का लिख देना है। फिर यहाँ पे आएंगे तो आपका पंचलाइट का कहानी का सारांश, हम सारे सारे लेके आएंगे, टेंशन मत लीजिए, एक एक कहानी का सारांश मैं बताने वाला हूँ। SKM study पे प्लेलिस्ट में वीडियो ऐड करवा दिया जा रहा है, जाके प्लेलिस्ट से सारे वीडियोस देख के पढ़ सकते हैं। पंद्रह प्लस वीडियोस लेके आ रहे हैं केवल आपके यूपी बोर्ड एग्जाम सोलह फरवरी के लिए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप यूपी बोर्ड की कॉपी लिखेंगे सोलह फरवरी को, क्लास ट्वेल्थ वाले जो भी बच्चे हैं। और यहाँ पे मैंने बता दिया किस प्रकार से आपको लिखना है, क्योंकि बच्चे बहुत सारी गलतियाँ करते हैं और इन गलतियों को आप बिल्कुल भी मत करिएगा। बोर्ड एग्जाम 2023 में 16 फरवरी को जब आप हिंदी का पेपर देने जाएंगे दोपहर में, तो उस समय ये सब आपको गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और चाहे अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा बोर्ड के बाद, लेकिन अभी आपको सपोर्ट करना है SKM study को, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।